जय हिंद दोस्तों, आज के इस इंपॉर्टेंट लेक्चर में हम सभी डिस्कस करने वाले हैं 25 October 2024 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जोड़ देखिएगा। पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ब्रिक्स में कितने पार्टनर देश जोड़े गए हैं? आंसर हो जाएगा तेरह। तो ब्रिक्स में अभी हाल ही में तेरह नए पार्टनर देश जोड़े गए हैं। दोस्तों, ब्रिक्स का समिट 2024 कहाँ आयोजित किया गया है? तो यह रूस के कजान शहर में आयोजित किया गया है। तो इस सम्मेलन के दौरान ब्रिक्स में चार नए मेंबर शामिल हुए हैं, यानी कि ये पूर्ण सदस्य बने हैं इसके। तो पूर्ण सदस्य कौन-कौन बने हैं? मिस्र यानी इजिप्ट, इथियोपिया, ईरान और संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई। तो इस प्रकार से ब्रिक्स में अब कुल नौ मेंबर हो गए हैं। तो उसमें पहले से ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका शामिल था, और अब कौन-कौन और शामिल हो गए हैं? मिस्र, इथियोपिया, ईरान और यूएई। सऊदी अरब अभी इसका मेंबर नहीं बना है। सऊदी अरब ने मेंबरशिप के लिए अप्लाई तो किया है, लेकिन अभी वो उसका मेंबर नहीं बना है। तो इन चार नए मेंबर के साथ ही तेरह नए पार्टनर देश भी बनाए गए हैं ब्रिक्स के। वो कौन-कौन से देश बनाए गए हैं? तो उसमें Malaysia, Algeria, Belarus, Bolivia, Cuba, Indonesia, Kazakhstan, Nigeria, Thailand, तुर्की, युगांडा, उज्बेकिस्तान और वियतनाम। तो ये तेरह नए पार्टनर देश बनाए गए हैं। दोस्तों, ये जो पार्टनर देश बनाए गए हैं ये ब्रिक्स के पूरे मेंबर तो नहीं बने हैं, लेकिन जब भी ऑर्गेनाइजेशन की प्लानिंग होगी तो उसका पार्ट जरूर होंगे ये तेरह देश। 2024 के समिट की खास बात ये रही है कि इस बार ब्रिक्स के मेंबरशिप लेने के लिए 30 से ज्यादा देशों ने अप्लाई किया है। आने वाले समय में ब्रिक्स में और भी मेंबर शामिल हो सकते हैं। बात करते हैं ब्रिक्स की, तो ब्रिक्स का फुल फॉर्म होता है ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। इसकी स्थापना 2006 में की गई थी। तो जब इसकी स्थापना की गई थी तब इसमें ब्राजील, रसिया, इंडिया और चाइना शामिल था, लेकिन 2010 में इसमें साउथ अफ्रीका शामिल हो गया, तो यह बन गया ब्रिक्स। दोस्तों, ब्रिक्स का जो पहला सम्मेलन हुआ था ये हुआ था 16 जून 2009 को, और ये रूस के एकातेरिनबर्ग में हुआ था। ब्रिक्स का मुख्यालय कहाँ है? शंघाई, चाइना में। इसके नौ मेंबर कौन-कौन हैं? ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना, दक्षिण अफ्रीका, इजिप्ट, इथियोपिया, ईरान और यूएई। ब्रिक्स के बारे में कुछ और बातें आपको याद रखनी होंगी। तो दुनिया की 28% जमीन ब्रिक्स देशों के पास है। तो ये जो आपको देश दिखाई दे रहे हैं, इन नौ देशों के पास दुनिया की 28% जमीन है और दुनिया की 44% जनसंख्या ब्रिक्स देशों के पास है। ग्लोबल जीडीपी में ब्रिक्स का 27% हिस्सेदार है, यानी कि जो ग्लोबल जीडीपी है उसमें ब्रिक्स देशों का कंट्रीब्यूशन कितना है? 27%। दोस्तों, आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं और आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा लें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा।
सितंबर 2024 के Current Affairs की Ebook के लिए Studykar के ऐप को आप इंस्टॉल कर सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो वहां से आप इसे इंस्टॉल कर लें। Ebook वाले सेक्शन पर जाएंगे तो आपको बहुत सारी Ebook मिल जाएगी, जिसमें Monthly Current Affairs की Ebook भी आपको मिल जाएगी। तो हर महीने की Ebook लॉन्च की जाती है, तो इसको आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे बड़ा स्कोर बनाने वाली टीम कौन बनी है? आंसर हो जाएगा जिम्बाब्वे। तो जिम्बाब्वे देश ने अभी हाल ही में टी ट्वेंटी क्रिकेट का सबसे बड़ा स्कोर बनाया है। तो जिम्बाब्वे ने गाम्बिया देश के खिलाफ 20 ओवर में 4 विकेट खोकर के 344 रन का स्कोर बनाया था, जो अब तक का टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच का सबसे बड़ा स्कोर है। ठीक है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसे आप नोट जरूर कर लें। तो जिम्बाब्वे ने नेपाल देश का रिकॉर्ड तोड़ा है। नेपाल ने मंगोलिया के खिलाफ 314 रन बनाए थे, लेकिन अब जो नया रिकॉर्ड बना है वो 344 रन का बना है। दोस्तों, जिम्बाब्वे ने यह मैच 290 रन से जीता था, तो यह भी एक रिकॉर्ड बना है कि टी ट्वेंटी में रनों के लिहाज से ये सबसे बड़ी जीत बन गई है। ठीक है, तो ये बहुत सारे रिकॉर्ड बने हैं इस मैच में। दोस्तों, अब हम जानते हैं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच में सबसे ज्यादा टोटल किस टीम ने बनाया था। तो देखिए, जिम्बाब्वे ने बनाया है 344 रन का, फिर नेपाल ने बनाया था 314 रन का, और अभी भारत ने बांग्लादेश के खिलाफ हैदराबाद में दो सौ संतानवे रन का रिकॉर्ड बनाया था। ठीक है, और जिम्बाब्वे ने दो सौ छियासी रन का रिकॉर्ड बनाया था सेशल्स के खिलाफ, और अफगानिस्तान ने 278 रन बनाए थे आयरलैंड के खिलाफ। तो ये है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच में हाईएस्ट टीम टोटल। देखिए, बात हुई थी जिम्बाब्वे की, तो इसकी कैपिटल क्या है? हरारे। राष्ट्रपति हैं इमरसन मगांगवा, और करेंसी है जिम्बाब्वे गोल्ड, जिम्बाब्वे डॉलर और अमेरिकी डॉलर, यानी कि ये सभी करेंसी वहां पर चलती हैं। और अभी हाल ही में जिम्बाब्वे के द्वारा एक नई करेंसी लॉन्च की गई है जिसका नाम है जिग। ठीक है, तो ये भी आप याद रख सकते हैं। जाम्बेजी नदी जिम्बाब्वे से होकर बहती है, इस बात को भी आप याद रखिएगा। दोस्तों, अभी हाल ही में एक न्यूज काफी चर्चा में रही है कि जिम्बाब्वे देश ने भूख से पीड़ित लोगों को खिलाने के लिए 200 हाथियों को मारने का निर्णय लिया है। ठीक है, तो ये पॉइंट भी आप नोट कर लें। कुछ important current affairs डिस्कस करते हैं। तो जेएसडब्ल्यू स्पोर्ट्स के क्रिकेट निदेशक कौन बने हैं? सौरभ गांगुली। सबसे तेज 27,000 रन बनाने वाले क्रिकेटर कौन बने हैं? विराट कोहली। जसप्रीत बुमराह इंटरनेशनल कैरियर में 400 या ज्यादा विकेट लेने वाले 10वें भारतीय गेंदबाज बने हैं। इंग्लैंड के क्रिकेटर मोइन अली ने अभी हाल ही में इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। अजय रात्रा भारतीय क्रिकेट चयन समिति के मेंबर बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, I Q air की रिपोर्ट के अनुसार विश्व का सबसे प्रदूषित शहर कौन बना है?
आंसर हो जाएगा लाहौर। तो पाकिस्तान का लाहौर शहर आईक्यू एयर की रिपोर्ट के अनुसार विश्व का सबसे प्रदूषित शहर बन गया है। यहाँ के एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात करें तो वो है तीन सौ चौरानबे के पार, जो कि काफी खतरनाक स्तर पर है। दोस्तों, लाहौर के बाद भारत की जो राजधानी है दिल्ली, उसका स्थान है, यानी कि लाहौर और दिल्ली के पॉल्यूशन में कुछ कमी नहीं है, मतलब लगभग एक दूसरे के बराबर ही है। देखिए, अगर किसी भी शहर का जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 100 से ज़्यादा हो जाता है तो वो खराब माना जाता है, लेकिन अगर 150 से अधिक हो जाता है तो वो बहुत खराब माना जाता है। लेकिन लाहौर की स्थिति देखिएगा दो तीन सौ चौरानबे है, इसी प्रकार से 300 के लगभग दिल्ली में भी है। तो यहाँ का जो पॉल्यूशन है वो खतरनाक स्तर पर पहुंच चुका है। और अगर किसी शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 50 से नीचे हो जाता है तो वो बहुत अच्छा माना जाता है। दोस्तों, आईक्यू एयर की बात करें, जिस संस्था ने ये रिपोर्ट जारी की है तो वह स्वीडन की कंपनी है, इस बात को आप जरूर याद रखिएगा। दोस्तों, शहरों में जो एयर पॉल्यूशन हो रहा है उसके पीछे का कारण क्या है? तो वाहनों से निकलने वाला धुआं। अच्छा, आप कमेंट बॉक्स में ये बताइएगा कि वाहनों से निकलने वाले धुएं में कौन सी गैस होती है। शहरीकरण हो रहा है और बहुत सारे निर्माण कार्य हो रहे हैं, इसके कारण पॉल्यूशन फैल रहा है। कोयला और कचरा जलाने से भी जो धुआं हो रहा है उससे पॉल्यूशन फैल रहा है। चलिए कुछ और इंपॉर्टेंट रिपोर्ट और इंडेक्स डिस्कस करते हैं। तो अभी हाल ही में वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2024 को जारी किया गया था। तो इसमें यह बताया गया था कि सबसे अधिक गरीब लोग भारत में रहते हैं। यहाँ पर गरीबों की संख्या है 234 मिलियन। और world wide fund for nature की रिपोर्ट के अनुसार भारत में पिछले 50 सालों में वन्य जीवों की आबादी तिहत्तर प्रतिशत कम हो गई है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2024 में भारत 105वें स्थान पर है, इस बात को आप याद रखिएगा। अभी हाल ही में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड भारत की चौदहवीं महारत्न कंपनी बनी है। दोस्तों, अभी हाल ही में नाबार्ड के द्वारा एक सर्वे किया गया था, उसके अनुसार पिछले पांच साल में संतावन प्रतिशत ग्रामीण आय बढ़ी है। इस पॉइंट को भी नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी नेतृत्व पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो अभी हाल ही में दारा सिंह खुराना को महात्मा गांधी लीडरशिप अवार्ड से सम्मानित किया गया है। उन्हें यह अवार्ड किस देश में प्रदान किया गया है? तो ब्रिटेन में यह अवार्ड प्रदान किया गया है। दोस्तों, दारा सिंह खुराना कौन है? तो वह एक इंडियन एक्टर हैं। तो उन्हें राष्ट्रमंडल वर्ष के युवा चैंपियन के रूप में यह अवार्ड प्रदान किया गया है। उनके द्वारा जो मेंटल हेल्थ से जुड़े हुए मुद्दों पर जागरूकता फैलाई जाती है, उसके लिए उन्हें यह पुरस्कार प्रदान किया गया है। दोस्तों, दारा सिंह खुराना को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के एशमोलियन म्यूजियम में महात्मा गांधी नेतृत्व पुरस्कार प्रदान किया गया है। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड डिस्कस करते हैं जो अभी हाल ही में प्रदान किए गए हैं। जैसे मोहन जी को मानवतावादी पुरस्कार 2024 मिला है। नारायण मूर्ति जी को पैट्रिक जे मैकनवर्न पुरस्कार प्रदान किया गया है। राजकुमार हिरानी को राष्ट्रीय किशोर कुमार पुरस्कार प्रदान किया गया है। अदिति आनंद को वी एंड ए इलस्ट्रेशन पुरस्कार प्रदान किया गया है। निकिता पोरवाल को फेमिना मिस इंडिया 2024 का खिताब मिला है।
ओडिशा को राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ राज्य का अवार्ड मिला है। डारोन एस मोगलू, साइमन जॉनसन और जेम्स ए रॉबिन्सन, इनको अभी हाल ही में इकोनॉमिक्स का नोबेल प्राइज प्रदान किया गया है। मिथुन चक्रवर्ती जी को दादा साहब फाल्के अवार्ड 2024 मिला है। तो ये सारी इंफॉर्मेशन नोट कर लें, काफी इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से। अगला क्वेश्चन है, व्हाट्सएप, वीचैट और गूगल ड्राइव जैसे ऐप पर किसने बैन लगा दिया है? आंसर हो जाएगा हांगकांग। तो हांगकांग देश के द्वारा अभी हाल ही में साइबर सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए व्हाट्सएप, वीचैट और गूगल ड्राइव पर बैन लगा दिया है। लेकिन ये जो बैन लगाया गया है यह सरकारी कंप्यूटरों पर लगाया गया है। बात करते हैं हांगकांग की, तो कैपिटल इसकी विक्टोरिया है और यह चाइना का ऑटोनॉमस रीजन है और यह दुनिया की दसवीं सबसे बड़ी व्यापारिक अर्थव्यवस्था है। और हांगकांग में दुनिया के किसी भी शहर के मुकाबले में जो प्रति व्यक्ति आय है वो सबसे ज्यादा है, यानी हांगकांग में प्रति व्यक्ति आय सबसे ज्यादा है। 1941 से 1945 तक जापान का इस पर कब्जा रहा है। दोस्तों, आर्थिक स्वतंत्रता रिपोर्ट अभी हाल ही में जारी की गई थी, तो इसमें पहले स्थान पर कौन रहा है? हांगकांग। यानी कि हांगकांग की जो इकोनॉमी है वो सबसे मुक्त अर्थव्यवस्था है, यानी कि यहाँ पर व्यापार करना बहुत ही आसान है। देखिए हांगकांग की लोकेशन आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये है चाइना, ये है इंडिया और यहाँ पर स्थित है हांगकांग। अगला क्वेश्चन है, पचपनवें international film festival of India के लिए किस देश को कंट्री ऑफ फोकस घोषित किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। इफ्फी का मतलब जरूर आपको याद रखना है, international film festival of India होता है। तो इस बार 2024 में पचपनवें नंबर के international film festival of India का आयोजन गोवा में किया जाना है, तो उसी के लिए कंट्री ऑफ फोकस किससे घोषित किया गया है? ऑस्ट्रेलिया को। यानी अब ऑस्ट्रेलिया देश की फिल्में जो हैं वो इस फिल्म फेस्टिवल में दिखाई जाएंगी। तो सात फिल्में दिखाई जाएंगी यहाँ पर। International film festival of India 2024 का आयोजन गोवा में 20 से 28 नवंबर 2024 तक किया जाएगा। इस बार इसका पचपनवां संस्करण आयोजित किया जा रहा है। इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ बावन से। दोस्तों 2004 से इफ्फी का जो आयोजन है वो लगातार गोवा में किया जा रहा है। दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के बारे में बेसिक जानकारी डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि ऑस्ट्रेलिया एक देश भी है और एक महाद्वीप भी है। तो ऑस्ट्रेलिया पृथ्वी का सबसे छोटा महाद्वीप है और क्षेत्रफल की दृष्टि से दुनिया का छठवां सबसे बड़ा देश है। ऑस्ट्रेलिया एक द्वीप महाद्वीप है, यानी कि द्वीप भी है और महाद्वीप भी है। और कैपिटल क्या है इसकी? कैनबरा। और करेंसी है ऑस्ट्रेलियाई डॉलर। और प्रधानमंत्री हैं एंथोनी अल्बनीज। और अबोरिजिनेस जनजाति ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी माने जाते हैं। अच्छा, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में कौन से युद्ध अभ्यास होते हैं? ऑस्ट्रा हिंद और ऑसी इंडेक्स। इन दोनों को आप नोट कर लें। दोस्तों ग्रेट विक्टोरिया रेगिस्तान ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान है, इस बात को भी आप नोट कर लें।
दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया का शहर है सिडनी, काफी फेमस है, तो ये डार्लिंग नदी के किनारे बसा हुआ है। ऑस्ट्रेलिया में ग्रेट बैरियर रीफ है जो कि दुनिया की सबसे बड़ी मूंगे की चट्टान है। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया को कंगारुओं की भूमि भी कहा जाता है, तो ये कंगारू आप देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, एशियाई विकास बैंक का उनहत्तरवां सदस्य कौन बना है? तो आंसर हो जाएगा इजराइल। तो इजराइल एशियन डेवलपमेंट बैंक का उनहत्तरवां सदस्य बन गया है। बात करते हैं एशियन डेवलपमेंट बैंक की, तो यह एशिया प्रशांत क्षेत्र पर केंद्रित एक बैंक है, यानी कि यह एशिया और प्रशांत क्षेत्र में कार्य करने वाली बैंक है। इसकी स्थापना 1966 में की गई थी। उनहत्तर इसके मेंबर हैं और इसका जो मुख्यालय है वो मनीला फिलीपींस में है और इसके अध्यक्ष हैं मासासुगो अशकाबा जो कि जापान देश के हैं। और भारत एडीबी का संस्थापक सदस्य है और एडीबी का चौथा सबसे बड़ा शेयरधारक भी कौन है? इंडिया। कुछ important current affairs डिस्कस कर लेते हैं। तो अल्जीरिया भी हाल ही में न्यू डेवलपमेंट बैंक का सदस्य बना है। देखिए, एशियन डेवलपमेंट बैंक अलग है और न्यू डेवलपमेंट बैंक अलग है। जो न्यू डेवलपमेंट बैंक है ये ब्रिक्स देशों के द्वारा बनाया गया था, तो अल्जीरिया भी उसमें शामिल हुआ है। स्पेन अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का निन्यानवेवां सदस्य बना है। नेपाल अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का एक सौ एकवां सदस्य बना है और पराग्वे के बारे में आपको याद रखना है कि वो सौवां सदस्य बना था अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का। बांग्लादेश कोलंबो सुरक्षा सम्मेलन का पांचवा सदस्य अभी हाल ही में बना है। भारत 2024 से 26 के लिए कोलंबो प्रोसेस का अध्यक्ष बना है। अफ्रीकी यूनियन 2023 में जी ट्वेंटी का स्थायी मेंबर बना था और ईरान, इजिप्ट, इथियोपिया और यूएई अभी हाल ही में 1 जनवरी 2024 को ब्रिक्स के मेंबर बने थे। दोस्तों, अभी हाल ही में बेलारूस शंघाई सहयोग संगठन का नया मेंबर बना है, तो ये सारी इंफॉर्मेशन आप नोट कर लें। अगला क्वेश्चन है, हांगकांग और शंघाई बैंकिंग कॉरपोरेशन की पहली महिला मुख्य वित्तीय अधिकारी कौन बनी है? तो उनका नाम है पैम कौर। पैम कौर के बारे में आपको याद रखना है कि यह भारतीय मूल की हैं और इन्होंने अपनी एमबीए और स्नातक की डिग्री पंजाबी विश्वविद्यालय पटियाला से की है। ठीक है दोस्तों, बात करते हैं एचएसबीसी यानी हांगकांग और शंघाई बैंकिंग कॉरपोरेशन की। तो यह एक मल्टीनेशनल बैंक है और 1865 में इसकी स्थापना हांगकांग में की गई थी। इसका जो ग्लोबल हेडक्वार्टर है ये लंदन यूनाइटेड किंगडम में है। सीईओ है जॉर्जेस एल हे डेरी और भारत के 14 शहरों में 26 शाखाएं हैं इसकी। अगला क्वेश्चन है, आईएमएफ यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने 2024-25 के लिए भारत की विकास दर का अनुमान कितना रखा है? आंसर हो जाएगा 7%। यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड या अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने यह कहा है कि भारत की जो विकास दर होगी 2024-25 में वो 7% होगी और 2025-26 में जो भारत की विकास दर होगी वो 6.5% होगी। इसके अलावा आईएमएफ ने यह भी कहा है कि 2026-27 से लेकर 2030-31 तक भारत की जो विकास दर है वो 6.5% की दर से आगे बढ़ेगी। आईएमएफ ने अभी हाल ही में ये कहा है कि भारत अभी दुनिया की सबसे बड़ी बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था है।
बात करते हैं इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की, तो इसकी स्थापना 1944 में की गई थी। तो जो देश आर्थिक संकट से जूझ रहे होते हैं उन देशों को ऋण प्रदान करता है कौन? International monetary fund. एक सौ नवासी इसके मेंबर हैं। वाशिंगटन डीसी में इसका हेडक्वार्टर है। दोस्तों आईएमएफ की जो डायरेक्टर हैं वो है क्रिस्टालिना जॉर्जीवा। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में डिजिटल बहिष्कार पर केंद्रित नए आरटीआई संग्रहालय की स्थापना की गई है? आंसर हो जाएगा राजस्थान। तो राजस्थान के अजमेर जिले के ब्यावर नामक स्थान पर एक आरटीआई संग्रहालय की आधारशिला रखी गई है। आरटीआई का मतलब है राइट टू इंफॉर्मेशन। तो मजदूर किसान शक्ति संगठन के द्वारा ये म्यूजियम स्थापित किया जाएगा और यहाँ पर आरटीआई आंदोलन से जुड़े हुए जो दस्तावेज हैं उनको संग्रहित किया जाएगा। बात करते हैं आरटीआई की यानी राइट टू इंफॉर्मेशन की। तो यह सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के तहत लागू किया गया था और आरटीआई को कब लागू किया गया था? 15 जून 2005 को। इस बात को आप याद रखिएगा। आरटीआई के माध्यम से कोई भी नागरिक किसी भी सरकारी विभाग से जानकारी ले सकता है, इस बात को आपको याद रखना है। और इस अधिनियम के तहत नागरिक सरकारी रिकॉर्ड का अनुरोध कर सकते हैं, यानी कि वो सरकारी रिकॉर्ड मांग सकते हैं और उनकी जांच कर सकते हैं, अपने स्तर पर वो जांच कर सकते हैं। सूचना का अधिकार भारत के संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक का में शामिल किया गया है। तो ये सारी इंफॉर्मेशन आप नोट कर लें। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सेना ने द्वितीय चाणक्य रक्षा वार्ता का आयोजन कहाँ किया है? आंसर हो जाएगा इसका नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, श्रम मानव संसाधन उत्कृष्टता पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? आंसर हो जाएगा सेल को। तो सेल का मतलब क्या होता है? Steel authority of India limited, जिसके चेयरमैन है अमरेंदु प्रकाश। और श्रम की बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है society for human resource management. अगला क्वेश्चन है, न्यायमूर्ति याहा अफरीदी किस देश के मुख्य न्यायाधीश बने हैं? आंसर हो जाएगा पाकिस्तान। तो पाकिस्तान के नए चीफ जस्टिस कौन बने हैं? याहा अफरीदी बने हैं। अभी हाल ही में पाकिस्तान के संविधान में संशोधन किया गया है और चीफ जस्टिस का कार्यकाल निश्चित किया गया है। वहां पर चीफ जस्टिस का कार्यकाल तीन वर्ष का किया गया है, इस बात को भी आप नोट कर लें। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत की यूपीआई सेवा किस देश में शुरू की गई है? तो मालदीव देश में भारत की यूपीआई सेवा शुरू की गई है। यानी कि अब जिस प्रकार से भारत में यूपीआई के माध्यम से पेमेंट होता है, उसी प्रकार से अब मालदीव में भी यूपीआई के माध्यम से पेमेंट होगा। मालदीव की राजधानी क्या है? माले। और एशिया का सबसे छोटा देश है क्षेत्रफल की दृष्टि से, और इंडिया के साउथ में स्थित है कौन? मालदीव। यूपीआई का फुल फॉर्म आप नोट कर लें, इसका फुल फॉर्म होता है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। अगला क्वेश्चन है, मूनलाइट कार्यक्रम किस अंतरिक्ष एजेंसी ने शुरू किया है? तो मूनलाइट प्रोग्राम अभी हाल ही में यूरोपियन स्पेस एजेंसी यानी ईएसए के द्वारा शुरू किया गया है। दोस्तों यूरोपियन स्पेस एजेंसी का हेडक्वार्टर कहाँ है? पेरिस, फ्रांस में।
और ये जो मूनलाइट प्रोग्राम शुरू किया गया है, इसका उद्देश्य है चंद्रमा पर दूरसंचार यानी टेलीकम्युनिकेशंस और नेविगेशन सेवाओं के लिए एक समर्पित उपग्रह नेटवर्क बनाना। तो ये सारी इंफॉर्मेशन आप नोट कर लें। चलिए अब हम कल के Current Affairs को एक बार रिवाइज करते हैं, फिर इसके बाद जनरल नॉलेज के पिटारे को डिस्कस करेंगे। तो विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा किस देश को मलेरिया फ्री घोषित किया गया है? इजिप्ट। लोंग कोंग किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? वियतनाम। संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता सम्मेलन यानी कॉप 16 किस देश में शुरू हुआ है? कोलंबिया। भारत और किस देश के बीच करतारपुर कॉरिडोर समझौते को 2029 तक के लिए बढ़ाया गया है? पाकिस्तान। 24वीं राष्ट्रीय पैरा तैराकी चैंपियनशिप 2024 का खिताब किस राज्य ने जीता है? कर्नाटक। संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? 24 अक्टूबर को। दीपिका कुमारी ने तीरंदाजी विश्व कप फाइनल 2024 में कौन सा मेडल जीता है? सिल्वर। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड का हीरक जयंती समारोह कहाँ आयोजित किया गया था? आनंद, गुजरात में। केंद्र सरकार ने उसना चावल और ब्राउन राइस पर निर्यात शुल्क घटाकर कितनी कर दी है? शून्य। और आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 की टीम ऑफ द टूर्नामेंट में किस भारतीय क्रिकेटर को चुना गया है? हरमनप्रीत कौर। भारत की चौथी परमाणु पनडुब्बी एस फोर को जल में कहां लॉन्च किया गया है? विशाखापत्तनम में। किस राज्य सरकार ने महिला कर्मचारियों के लिए मासिक धर्म अवकाश शुरू किया है? ओडिशा। एनपीसीआई ने किसको नए यूपीआई उपयोगकर्ताओं को शामिल करने की मंजूरी दी है? पेटीएम। और तूफान ऑस्कर बहामस ने किस देश को प्रभावित किया है? क्यूबा। सीनियर महिला अंतर विभागीय राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप 2024 को किसने जीता है? रेलवे ने जीता है। तो ये इंफॉर्मेशन नोट कर लें। दोस्तों, आज के जनरल नॉलेज के पिटारे में हम कंप्यूटर से रिलेटेड जानकारी डिस्कस करेंगे। तो कंप्यूटर किस प्रकार की मशीन है? तो यह एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। और आधुनिक कंप्यूटर के पिता कौन कहे जाते हैं? Charles Babbage. और अबेकस नामक यंत्र का आविष्कार किसने किया था? चीनियों ने। और कैलकुलेटर का आविष्कार 1642 में किसने किया था? पास्कल ने, जो कि एक फ्रांसीसी थे। प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार 1946 में किसने किया था? जेपी एकर्ट ने। प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर कौन था? एनिएक। और आईबीएम पीसी का आविष्कार 1981 में किसने किया था? विलियम सी लॉयथ ने। और एनालिटिक इंजन का आविष्कार कब हुआ था? 1833 में। और कंप्यूटर अपने परिणामों को भविष्य हेतु सुरक्षित रखता है कहाँ? मेमोरी में। सितंबर 2024 के Current Affairs को एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तो सीएम साथ योजना किस राज्य में शुरू हुई है? त्रिपुरा। नेपाल का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार कौन बना है? भारत। 500 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले दुनिया के छठवें खिलाड़ी कौन बने हैं? David Miller. We one Lalbanna किस देश में भारत के राजदूत बने हैं? कंबोडिया। धूल मुक्त ड्राइव का आदेश किस केंद्र शासित प्रदेश के उपराज्यपाल ने दिया है? दिल्ली। और विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? 27 सितंबर। किस देश ने स्मार्ट ड्रैगन 3 रॉकेट से 8 उपग्रह प्रक्षेपित किए हैं? चाइना। किस राज्य में भारत का पहला कागज रहित चुनाव आयोजित किया गया है? मध्य प्रदेश। और एशियाई सर्वोच्च लेखा परीक्षा संस्थान संगठन के अध्यक्ष कौन बने हैं? गिरीश चंद्र मुर्मू।
दोस्तों, कल के Current Affairs में आपसे पूछा गया था कि दीपिका कुमारी का संबंध किस खेल से है, तो उनका संबंध आर्चरी से है और वह झारखंड राज्य से रिलेटेड है, इस बात को भी आप याद रखिएगा। तो लगभग सभी लोगों ने इसका आंसर आर्चरी बताया हुआ है। आज का क्वेश्चन है, ऑसी इंडेक्स अभ्यास भारत और किस देश के बीच आयोजित होता है? जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप Studykar के ऐप को डाउनलोड कर लें। यहाँ पर आपको Ebook, Test Series और टेस्ट पास ये सभी मिल जाएगा। टेस्ट पास में क्या होगा, तो भारत में जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम आयोजित किए जाते हैं उन सभी के लिए टेस्ट मिल जाएंगे। ऐप पर आपको जनवरी से सितंबर तक की Ebook मिल जाएगी और daily current affairs का टेस्ट भी आपको Test Series वाले ऑप्शन पर मिल जाएगा। और Ebook वाले सेक्शन पर जाएंगे तो Current Affairs की Ebook और gk की Ebook मिल जाएगी। Pdf के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Studykar ऑफिशियल और आप हमारे व्हाट्सएप चैनल और इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर लें। इन सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है।